हेलो फैमिली, राधे राधे। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे, मस्त, स्वस्थ, बिंदास होंगे फैमिली। तो देखिए आज की ब्लॉग मेरा है ये रेसिपी का, और आज ये नई रेसिपी बनाने जा रही हूँ मैं। तो देखिए ये बहुत दूर से, बहुत दूर से आई है ये। इनका नाम है मुरेला। हम लोग इनको मुरेला के नाम से जानते हैं। आप अगर किसी और नाम से जानते हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर करके कमेंट करके बताएँ कि आपकी तरफ़ इनको क्या बोलते हैं। तो देखिए फैमिली, हालाँकि हमारे इधर इस मार्केट में आसानी से नहीं मिलता है, बहुत मुश्किल से ये मतलब मिलता है सब्ज़ी जो है। और देखिए इनको पहले मैंने वॉश किया है और वॉश करने के लिए ना इनका एक बुरुश के साथ मैं साफ़ किया है। बुरुश से क्योंकि कांटे रहते हैं इसके ऊपर तो आसानी से नहीं इनका जो गंध है नहीं निकलता है, वैसे तो साफ़ रहते हैं ये। और जब कोई अगर कोई धूल मिट्टी जैसे मिट्टी लगी रहती है ना तब तो ब्रुश के ज़रिए से निकालते हैं इसको। तो मैंने अभी अच्छी तरह से वॉश कर लिए थे और अभी देखिए मैं इन, इनको छोटे छोटे पीसों में काटना स्टार्ट कर दिया है। तो अभी देखिए बहुत से इतने बड़े बड़े जब होते हैं ना तो इनके अंदर बीज बहुत होते हैं और पके हुए होते हैं बीज, लेकिन ये इतना बड़ा सब्ज़ी का फल है लेकिन इसमें कोई बीज नहीं है और बीज भी है तो थोड़ा कच्चा बीज है इनका। और देखिए बहुत ही काफ़ी दिनों से कभी भी मेरी ये रेसिपी में आपने कभी देखा नहीं होगा, लेकिन इसको मैंने बहुत दूर से मंगाया है और बहुत ही मतलब एक दफ़े इसका जो स्वाद मुँह को लग जाए ना बंदे को तो ये बहुत सारी चीज़ें सब्जियों को खाना छोड़ दोगे। बस इसका टेस्ट इतना अच्छा है, इतना अच्छा है कि यही जब इसका खा कर ना टेस्ट मुँह चढ़ जाएगा तो बस यही याद आएगा कि वो सब्ज़ी होती तो वो हम अच्छा पेट भर के खाते। तो देखिए फ़िलहाल में मैंने दो तरह के पीसों में कट कर लिया है इसको, एक छोटे पीस में और एक पतले लंबे पीस में। तो अभी देखिए फ़िलहाल काट के मैंने एक साइड में रख दिया है इनको और अभी मैंने दो टमाटर और दो प्याज इसके अनुसार ले लिया है मैंने। तो अभी मैं इनको छील कर मतलब साफ़ कर कर रख लेती हूँ।
और मसाला ज़्यादा ख़ास नहीं है, मसाला बस थोड़ा सा दो प्याज, दो दो से तीन टमाटर और हरी मिर्च का साथ मैं इनको बनाने वाली हूँ। और ज़्यादा मसाला और कुछ नहीं है इसका। और इन्हीं चीज़ों से इतना टेस्टी बन जाता है ये, बहुत ही टेस्टी। और यही चीज़ इसको इतना स्वाद देती हैं, जो आप, जो करेले खाते हो ना, इस रेसिपी के साथ में ना, उस करेले की रेसिपी जो भुजिया होती है उसको भूल जाओगे इस वाली भुजिया के साथ में। और देखिए मैंने तीन से चार हरी मिर्च भी ले ली है। हरी मिर्च मेरी ख़त्म हो चुकी है लास्ट में, ये तीन से चार मिर्च मेरी बची हैं, अभी आएगा तो मुझको लेना पड़ेगा। और अभी बाकी का जो सब्ज़ी था वो आ चुका था मेरा, बहुत सारा सब्ज़ी आया है। और देख लीजिए कि किस किस तरह से मैंने इन पीसों को मैंने बनाया है, काटा है। और ज़्यादा अच्छा होता है इसको छोटे पीसों में काटोगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा, लेकिन हमारे जो मुँह को लग, लगा हुआ है वो इसी तरह का पीस लगा हुआ है, लेकिन हमको ऐसे ही अच्छा लगता है। और आज मैं टमाटरों को डालने वाली हूँ इनके अं, इसके अंदर भून कर, क्योंकि छिलका निकल जाएगा। और जब सब्ज़ी में छिलके के साथ जब डालते हैं ना तो सब्ज़ी का अलग ही मतलब छिलका रहता है। तो पीस के डालना नहीं है मुझे, ऐसे ही कट करके डालना है। तो इसका जब छिलका निकल जाएगा तो अपने आप ही ये और घुल जाता है। तो यहाँ रख दी है मैंने कढ़ाई, टमाटर मेरे भुन चुके हैं, उनको ठंडा करने के लिए एक साइड में रख दिया है। और यहाँ मैं डाल दी हूँ प्याज। प्याज मैंने उसी टाइम काट के रख दी थी और मोटे मोटे पीसों में। और देखिए इनको मैं फ्राई कर लेती हूँ, थोड़ा हल्का ही फ्राई रखूँगी इसके लिए। सबको अपनी अपने पसंद की सब्ज़ी अच्छी लगती है, तो मैं अपने पसंद की जैसा कि हम आप अपने घर में यूज करते हैं, मैं उसी तरह से बनाऊँगी। आलू मैंने एक आलू इसमें इसलिए डाला है क्योंकि मेरे बच्चे जो है ना, नई जो सब्ज़ी खाते नहीं हैं, उनको पसंद नहीं होता। जब कोई चीज़ चखेंगे नहीं तो उनको स्वाद की कहाँ से पता लगेगी। तो बच्चे हैं, कोई भी सब्ज़ी मतलब ज़्यादा नहीं खाते हैं, उनको सिर्फ आलू ही इतना प्यारा है कि हर चीज़ में उनको आलू चाहिए होता है और आलू से ही वो लोग बच्चे जो हैं खाते हैं। तो इसलिए मैंने इसमें एक आलू डाला है। और अभी देखिए फ्राई करने के लिए दोनों चीज़ मैंने इनको छोड़ दिया है। और अभी मैंने क्योंकि थोड़े ना फ्राई होएगा इसका तो अच्छा हो जाएगा। और थोड़ी देर के लिए मैंने ये ढक दिए थे ताकि फ्राई अच्छे से हो जाए। तो देख सकते हैं आप, थोड़ा फ्राई में नरमाई लेकर आ गए हैं फ्राई होने की। फ्राई हो चुके हैं मतलब थोड़ा, और आप आगे देखते रहिए। इसी तरह से मैंने इनको फ्राई करते रहना है और इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं लगाना है। अगर पानी लगाओगे ना अभी मतलब तो बेकार हो जाएगा। इसको अच्छी तरह से फ्राई होने दे पूरा अच्छी तरह से। और अगर ज़रूरत पड़े तो उसको बिल्कुल जब ज़रूरत पड़े तो आपको और तो इसमें बाद में मतलब आधा गिलास मतलब छोटा आधा गिलास थोड़ा डाल दें ताकि जो सब्ज़ी इसके कढ़ाई के अंदर या भगोने के अंदर लगे नहीं। और ये देखिए मैंने और देखिए यहाँ थोड़ा सा ना मूंगफली रखी थी मेरे पास में तो उनको मैं ना तवे पे भून कर रख देती हूँ, थोड़ा अच्छा लगेगा। मौसम ऐसा हो रहा है कि नहीं तो बारिश हो रही है और ना ही मतलब धूप है, इस तरह का मौसम है। और देख सकते हैं आप भून चुकी हैं। और अब के तो बारिश हुई ही नहीं है, पूरा महीना निकल गया। तो देखिए मेरी यहाँ रेसिपी बन के तैयार हो गई है, इस तरह से मैंने बनाई है। तो उम्मीद करती हूँ कि मेरा वीडियो आज का अच्छा लगा हो।